अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही यूनिक स्टाइल में तैयार हुई besan ki sabji. अगर घर में कोई सब्ज़ी ना हो और समझ ना आए क्या बनाएं तो इसे एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनकर तैयार होती है और बनाने में बहुत ही आसान।
यहाँ पर सबसे आसान है।
एक पैन के अंदर मैंने दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड किया है, इसे अच्छे से हमें गर्म होने देना है। इसी के साथ इसमें मैंने कुछ खड़े गरम मसाले ऐड किए हैं, थोड़ा सा ज़ीरा, काली मिर्ची, लौंग और दो से तीन तेज़ पत्ते। इसे हमें थोड़ा सा भून लेना है। इसी के साथ दो बड़े मैंने प्याज लिए हैं, बारीक कट कर लिया था मैंने इसे। इसे भी अच्छे से हम मिक्स करते हुए अच्छे से हम भून लेंगे। हमें प्याज को कलर चेंज होने तक भून लेना है। तो देखिए हमारी जो प्याज है वो अच्छे से इसका कलर अच्छे से चेंज हो चुका है। अब इसी के साथ इसमें मैं एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करूँगी और इसे भी हमें अच्छे से भून लेना है। इसी के साथ एक बड़ा टमाटर है जो मैंने बारीक कट करके रखा था, वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। इसी के साथ दो से तीन हरी मिर्ची भी ऐड करेंगे और इसे भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और हमें इसे टमाटर को गलने तक भून लेना है। तो देखिए फ्रेंड, हमारे जो टमाटर है वो भून चुके हैं। इसी के साथ इसमें हाफ टी स्पून धनिया पाउडर ऐड करूँगी, हाफ टी स्पून में इसमें भुना कुटा ज़ीरा ऐड करूँगी। इसी के साथ इसमें मैं थोड़ी सी हल्दी ऐड कर रही हूँ, एक बड़ा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे। इसी के साथ हाफ टी स्पून में कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर रही हूँ और हाफ टी स्पून में गरम मसाला पाउडर भी ऐड कर रही हूँ। और इन सब मसालों को हमें मिक्स करते हुए अच्छे से हमें इसमें भून लेना है। हमें फ्लेम को लो से मीडियम पे ही रखना है और सब मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। अभी इसी में थोड़ा सा मैं नमक ऐड कर रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसी में हाफ कप पानी ऐड कर रही हूँ। इसमें जो मसाले हैं वो हमारे अच्छे से कुक हो जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड, हमारे जो मसाले हैं वो अच्छे से कुक हो रहे हैं। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। इसी के साथ एक बाउल के अंदर मैंने डेढ़ सौ ग्राम मैंने यहाँ पर बेसन लिया है, रेगुलर वाला ही बेसन मैंने यूज़ किया है। इसी में हम हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे। इसी के साथ हाफ टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे और थोड़ी सी इसमें हल्दी ऐड करेंगे। इसी के साथ दो छोटे चम्मच मैंने ऑयल ऐड किया है और इसमें मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया था वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे हमें एक एक हार्ड डो जैसा बनाना है, हमें सॉफ्ट डो नहीं बनाना है। तो देखिए फ्रेंड, मैंने इसका एक हार्ड डो बना लिया है। अब इसके थोड़े थोड़े पोर्शंस लेंगे और हमें इसकी बढ़िया जैसे हमें इसे बना लेना है। तो देखिए फ्रेंड, मैंने इसे कोई शेप नहीं दिया है, बस इसे हमें थोड़े थोड़े पोर्शंस लेके इसके हम बढ़िया जैसे बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, मैंने सारे को तोड़कर इसे साइड में रख दिया है। अब इसे हमें शैलो फ्राई कर लेना है, इसलिए पैन के अंदर मैंने एक से दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड किया है। इसे अच्छे से गर्म होने देंगे और इसी में हमारे जो पोर्शंस है बेसन के वो इसमें हम डिप कर लेंगे और इसे हमें लो मीडियम फ्लेम पे रखते हुए शैलो फ्राई कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड, इसे हमें उलट पलट करके सिर्फ इसका कलर चेंज होने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे।
हमें इसे ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, बस इसका जो कलर है वो बस चेंज होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। तो देखिए फ्रेंड, हमारे जो पोर्शंस के अच्छे से कलर चेंज हो चुके हैं। अब इसे हम साइड में निकाल लेते हैं। जो मसाला है इसके अंदर दो कप पानी ऐड करूँगी। आप अपने हिसाब से इसमें पानी ऐड करें और इसमें हमें अच्छे से उबाल आने देना है। तो देखिए इसमें पानी में अच्छे से उबाल आ चुका है। अब इसे हमारे जो बेसन के पोर्शंस थे वो भी हम इसमें एक एक करके डिप कर लेंगे और इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। अब इसे हमें कवर करके लो से मीडियम फ्लेम पे रखते हुए हमें इसे 10 से 15 मिनट तक अच्छे से कुक कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड, 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। हमारे जो बेसन है वो भी अच्छे से इसमें इसमें सॉफ्ट हो चुका है। अब इसके अंदर इसमें हम हरा धनिया ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ, और इसे भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो देखिए जो हमारे मसाले हैं वो अच्छे बेसन के अंदर अच्छे से कंबाइन हो चुके हैं। मैंने नाइफ़ की मदद से इसे कट करके देखिए फ्रेंड, ये अच्छे से इसमें सॉफ्ट हो चुके हैं। तो एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करें, ये खाने में बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनकर तैयार होती है और मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दें।